वेलकम स्थूडेंट्स संस्कृत रंग मंच का आपका एक एकाई हम लोग पहले कर चुके हैं दूसरी एकाई आज हम लोग करने वाले हैं पार्ट तीन नाट गरह के पकार तो पहले आप लोग से लिवस एक बाट अली जरूर कर लीजिए पीटा संस्क्रत रंग मंच नाम है पेपर का आपके बी-ए प्रोग्राम संस्क्रत का यह पेपर है सेमेस्टर 3 का D.S.C. मैनर पेपर है और विशै सुची इसकी पहला जो इकाई थी हमारी हमने कर ली है नाटे और रंगमंज का उद्भव और विकास और अचारे भरा तेवा उनका नाटे साथ दूसरी इकाई में हैं दो पाट नाटे ग्रह के प्रकार रंगमंज का निर्मान ये हम करेंगे तुती आज हम करेंगे नाट अगरह के प्रकार, तो तीसरा पाट है यह आपका संस्कृत रंगमंच का दूसरी इकाई का पहला पाट है नाट अगरह की प्रकार को सब्सक्राइब कर लिए होगा, नहीं किया है तो अभी कर लिजी बिटे नाटे ग्रह का मतलब ही होता है रंगमंच, यानिकि stage जीसे आज कल आप लोग बोलते हैं, जीसे आज कल आप stage बोलते हैं, वही नाटे ग्रह है, नाटे ग्रह मिसु से पूरा का पूरा auditorium, रंगमंच, ठीके बिटा, जहाँ पर नाटा किया जाता है, theater जीसे आप कह सकते हैं, उसे ही यहाँ पर संस्कृत में नाटे ग्रह या रंगमंच कहा जाता है, अभिनाय की दिश्ट्री से रंगमंच का विशेश महत्र होता है, अभिनाय मिसु से acting, रंगमंच अभिनाय का वह सुखत भाव है, जहां सहज भाव के अभिनाय कोता है, रंगमंच वो जगा होती है जहां पर सहज रूप से अभिनाई किया जाता है लोग स्पेशल जाते हैं एक्टिंग देखने के आकार और परिमान की दिश्टी से विविन आचारियों के अनुसार नाट्य ग्रह के अनेक भेद और उपभेद जो आचारिया है उन्हों ने रंगमज के बहुत सारी प्तकार बताएं उनके भेद बताएं और भेदों के दिर उपभेद बताएं हैं उनके बारे में आज हम पतने रंगमज क्या है अपेट्ष्या चार्थ एक अरवाची नाम यानके नया नाम है हलांकि लेकिन इसका उल्लेक भरत के जो नाट्य शास्त है उसमें परवती लक्षन प्र या फिर दोनों का ही परिके से सिनोनिम लगता है परियावाची लगता है यह क्या होते हैं रंगपीठ और रंगशीश इनको भी पढ़ेंगे हम लोग नाट्य मंदप के आधे प्रेश्ट भाग को दो भागों में विवस्त करके उसके अगर भाग को रंगशीच और पीछे बाटा जाता था उसमें आधा होता था पीछे बैगराउंड और आधा होता था स्टेज जिस पर परफॉर्मेंस दी जाती थी तो आगे का हिस्सा जिस पर की परफॉर्मेंस दी जाती थी उसे रंगशीश कहते थे और जो पीछे का हिस्सा होता था जहां परफॉर्मर्स होत नाटे मंदब को प्रेक्षा ग्रह भी कहा जाता है और नाटे मंदब भी कहा जाता है अब रंगमज का इतिहास भरस से पहले रंगमज कैसा था इसके बारे में छोड़ा सा चर्चा है आपके से लिबत में भारत एक उस्व प्रधान देश है भारत में बहुत सारे उस्व मनाई जाते रहे हैं उत्ताओ के सबटा के शुरुआत में एक निश्चित स्थान लिया गया जिहां प्रतिवर्ष निश्चित समय पर निश्चित स्थान पर अयोजन क्या नीicar निश्य समय पर निश्य जगह पर जिसे आप मेला भी कहते हैं आइसल की तरीके से उस सब का आयोजन किया जाने लगा आदे माला गुफाओं में रहते थे तो उस सभी गुफाओं में ही आयोजन होते रहे होंगी जाई सिवात है तो भीम बेटका के जो चित्र थे वो भी एक चरिके से उस समय के उस सभों के ही अफ्षेष्ट जिन कही जाते हैं जैसे जैसे सभीता आगे बढ़ती गई वैसे वैसे यह स्थान भी अपने आकार में बड़े होते रहे लेकिन भरत मुनी के काल तक आते आते हैं यह सारी किसारी प्रथाएं जो है यह तो व्यवस्थित अच्छी तरह से समय में थापित हो चुकी थी उस्थवों में नाटकों के विवस्ति रूप से संचालन के लिए भरत मुनी ने अन्यक नियमों की चर्चा कि बढ़ता नाट्य शास्त का अविश्कार नहीं किया था नाट्य शास्त अल्रेड़ी उनके समाज में चल रहा था नाटक वगारे चल रहे थे उनके लिए उनने नियम बनाए थे ये चीज़े systematically कैसे की जैसे फिये लिखा था उने आगे नाटक के भेद प्रभेद से लेकर रंगमंच के निर्मार तक सबी सोख्ष्म विश्यों की चर्चा अध्याय के अनुसार की रही है उनके नाट्य शा नाटक के प्रदर्शन के लिए जो भी कोई प्रदर्शित करना चाहता है नाटक को से एक स्टेज चाहिए होता है जहां पर उल्ग मंच जन करते है उस नाटक का उसे वह क्या कि उन्हें मंच का है मंच की जदुद्वत पड़ती है उसके लिए तो इसलिए नाटक और रंगमंच एक दूसरे पर आर्शित होते हैं नाटक के बगएर रंगमंच का कोई वजूद नहीं है रंगमंच की कोई नाटक के लिए एक अधार्भूत ततव है, बेसिक शीची है नाटक के अगया थैया है, सिर्फी एक अदाल टतुछ के तर्यार के निखानगे इन है ना निखना नाटक को ईस डानच को भी के रूख स्टेज नहीं है ये मैं तो पर करें तो उसमें जब फाइनल स्टेज इंठ पर्फोर्मेंस देते हैं तो उसमें आपको देख करके अलग ही गयता दिखता है पहले जो रियुहसल कर रहे हो दां मोँ थीयृ सभी है और जो स्टेज है जो क्रेटफर्म है वह हुे मैटर करता है नाट्या, शास्त्र में रंगमज को बहुत मैत्व दिया गया है बहुत अड़ंकरन बहुत इंप्वर्टन दिया है इसमें प्रयोग होने वाली सामगरी से लेकर इसकी बनावड तक के छोटे से छोटे बिंदू पर बहुत ही कि बारी किसी तो नोने अनुसंदान किया है पीडियेफ में जब अग कनवर्ट करते हैं वर्ड को तो कई वर्ट ना फॉंट की वज़ा से इदगदर हो जाते हैं तो जो मैं बोल रही है उस पर आप धियान दीजेता है ना नात्य प्रयोग के लिए प्रिक्षाग्र है और नात्य मंदप की तरह रंगमंच शब्द का भी प्रयोग किया जाता है नात्य प्रयोग के लिए जो प्रिक्षाग्र है जो नात्य मंदप है वही रंगमंच भी है यह स्थान रंजन के मुक्यस्तल होने के कारण रंगमंच के शोग की दहारमेक भावना के कारण ही रंगवंच ऑप्सवरूपने आया video भारत के लोग चमतकार पर विश्वास करते हैं, चमतकारी घटनाव से नाट्य का विकास हुआ होगा, ऐसा माना जाता है, अलकि विश्वास किया जाता है कि वेदों की तरह ही नाट्य का जन्वी भ्रहमा के द्वारा ही हुआ है, ऐसा विश्वास किया जाता है कि यसे वेदो इन पर दो सींग, उनमें से एक सींग बैल का है एक सींग भेड का है तो अंदरदर कम लगया जाता है कि संदु घार्टी की जो सभ्याता था कि अभिनाड है गा श्केम बह्त भी मति ज़ता कि नंति यह लेता, लोकि η इस बात के शावित करती है कि वहाँ पर नट नटी की मूतियां भी मुली है भरत से पहले की हो गई अब भरत का रंग मंच भरत में अपने नाटे शार्त में नाटे मंदब उसके आकार प्रकार रंग पीठ रंग शीष नेपात्य और मत्वारिनी क्या होता है मैं भी आपको बताऊंगी जो कोई भी स्ट कि निए अनुवार लगाया जा सकता कि भारत में बहुत पहले ही खुच चुका था जो कि भरत ने नाटे मंदब कैसा होना चाहिए उसका अकार परकार कैसा होना चाहिए रंग पीठ कैसी हो रंग शीष कैसा हो ने-पत्य कैसा हो उन्हों तो इन ची जोंक विज़न की जीज नाट्य शाल्त में खुद भरत मुनी ने लिखाया कि उन्होंने इंद्र की विजय के मौके पर अपने सौ कुत्रों और अपसराओं को लेकर के एक नाट्य का प्रयोग किया था नाटक खेला गया था वहां पर और उसी के आधार पर उन्होंने बाद में नाट्य शाल्त की कि रचना करके रंग मंडप या प्रिक्षाग रखे चारोड दीवारे वगरा बना करके यह मंडप बस्तियों से दूर हुआ करते हैं गुफाओं में बनाई जाते थे पत्थरों को काट करके और दूसरे होते थे शिष्ट अर्यजनों के लिए जो कि राजाओं के लिए खा बाकी सारा का चारा निच्चा हो इस तरीके से बनाया जाना चाहिए वह प्रेक्फर्म यहां के लिए उन्हें यही निर्देश्ट है अगे एक सीता बेंगा गोफा इसका आपके यहां पूरी की-पूरी केस्ट टडी है प्रिके से यह आपके यह चले बस में इसको मैंने भ अशोक के शासनकाल में निर्मित एक नाट्यमंडप का उधारण इसापूर्व तीसरी शती की सीता बंगा गोफा में पाया गई कहां पर है यह शेल गुफा में इसी के पास जोगी मारा गुफा भी है यह गुफाईं मरद्यप्रदेश के सरगुजाजिले में हैं दुनों की दुनों गुफाईं कौन कौन सी सीता बेंगा गुफा और जोगी मारा गुफा जोगी मारा गुफा में प्राप्त लेक से पता चलता है कि इस गुफा में सुतनुका यहां पर नाम है इसका सुतनुका नाम की एक देवदासी रहा करती थी इस गुफा में जो कि यह हमारी जो जोगी मारा गुफा है उससे एक लेक मिला है जो कि ब्रामी लिपी में लिखा उससे पता चलता है कि वहांपर सुतनुका नाम की एक देवदासी रहा करती थी, अंदाज़ा लगाया जाता है कि नर्टकियां जो थी हो पास ही, तो अंदाज़ा ये लगाया जाता है कि वहांपर जो नर्टकियां थी यह कि डांसर जो थी पास की नाटेश आला में काम करने के बाद वहां पर रहा करते हैं ड़क्टर जे बलाश ने अर्केलोजिकल सर्वे और इंडिया रिपोर्ट में इसका उले किया है बताया है कि साथ में यह भी कहा है कि जो यहां की पास की जो नाटेशाला थी हो सीता बेंगा गुफा हो सकती है सीता बंगा जो गुफा है इसकी लंबाई और चोड़ाई भरत के दौरा जो बताई गई है विक्रश्ट आकार के जो अवर नाटे मंदब बताएं हैं उन्होंने एक टाइप और नाटे मंदब उनकी लंबाई और चोड़ाई की तरह से है और बहुत से विद्वानों के मत जानने के बाद इस बात पर कोई संदेव नहीं होना चाहिए कि सीता बेंगा जो है यह नाटे मंदब काई पुराना रूप है और भारत वर्ष के अधिकांश नवरों और 아니lla को में बना के में अब नाटिक क्या बीना सवाजिक कलिया ही इसलिए इसे जन कोला isil से दूर स्थान में नाटे मंदब का निमान ब्याट होता है। बिनेके और संकेत करते हैं जिसे कहा जा सकता है कि उसमें रंग होने की विवस्था हुआ का तो यानि कि यजुरवेद में और रिगवेद में नाटे के प्रमाण मिलते हैं अर्थ शास्त्र के अध्यक्षित प्रचार अधिकरन के प्रथम अध्याय के 41 और भी नत्र नर्तक गायक वादक वागार्वाद्स थी को माहा भाश्या में रावायन में नभी वटतावायम् मलते हैं काम्सूत में प्रेक्षट जो मंत्रीक्षण ग्रहा । संबंदित है कोश्य जातक और उदर जातक में नट और नाटक शब्र मिलते हैं जो कि जैन राजी एने सुथ में नाटे ग्रहका भी प्राचीन वर्णन मिलता है नाटे भवन को हाँ पर पेच्छा घर कहा गया है पाली भाशा में तो देखा हमने के बौध धर्म में भी नाटे का बर्णन मिल रहा है यानि कि नाटे हमारे भारत में बहुत पुरानी परंपरा रही है वैदे की यग्या रुष्ठान के रंगमंच से रंगमंच के विकास की परंपरा भी तब वैदे की यग्या जो हुआ करते थे वहां भी कहीं ना कहीं रंगमंच हुआ करता था अब रंगमंच की प्रकार और भेज रंगमंच यान chroniki नायाट मदप का निर्माण नाट।- शाष्चचर में बर्ण मिलता है कि देवता नात्यomनदन के लिए ब्रह्मार के क entren nggak करको collision on a anja दिछान के साथन के आठ क्यान थे विश्व कर स만व करकर है यह कहा मंदब पहला बना थो वह बिश्व करमा ने उसका निर्मान आचार्य भरत ने नाठी मंदब सम्यक विचार करके विश्व करिमा के द्वारा उसकी दीम प्रकार की कलपना पी जो इस्तकार से है या क्या है विक्रष्ट चतुरष्ट और ट्रेश्ट अब जो विक्रष्ट होता है आयतकार होता है रेक्टेंगल होता है चतुरष्ट होता है यह स्क्वेर होता है वर्गाकार होता है त्रेश्ट जो होता है यह तिकोन आकार का होता है इन तीनों के ही तीन तीन आकार होते हैं कि रहा नाच मोजने शांव और बहुत पनार्फट नों हम धार कि बहुता है रहे को सुटर से अच्छी तरह से एक सो और चेवात मन्दे नाट Clayton in के बाद लंबाई में दो भागों में नाब दिया गया जाता है यानि कि दो भागों नाब दिया गया जाता है यानि कि 108 हिस्से है उसके तो 54 by 54 के दो बर उसमें बन जाएंगे 54 by 64 तो यह जा बन जाएंगे दो आगे का 108 हृत लंबा भाग जो है दर्शकों की बैठने के लिए होता है और पीछे के 64 हाथ लंबे जो हथ है वो दो भागों को विवादद कार। पुराना यूनिट है बिटाई, बतीस हाथ लंबा जो इस्सा है वो रंगशीश बनता है, और बतीस हाथ लंबा रंगशीश बनता है, यनि कि स्टेज जो है, उसको दो भागव में बाढ़ दिया, आधा बैबराउड में रहेगा, आधा ओडियन्स के सामने रहेगा, जहां अ पीछे के आधे भागे में नेपथ्य ग्रह बनाया जाता है, जहां पात्र अभिनाय करने के लिए रंग मंच पर आने से पहले की तयारी करते हैं, अब शोभव सर में इसकी नीव डालकर दीवारे बनाएं, बरत मुनी ने नीव डालने का काल और नक्षत भी बताई हैं दूसरा होता है इसका विक्रेष्ट याने के मध्यमाकाथ, इसमें चौशाथ हात लंबा और बत्य साथ चौड़ा अपने के बाद अपने के बाद उसे आधा हो गया यह जबतुर जब आधा हो गया है ना, दो दो भागों में बाढ़ दी जाती है और इसके आगे का चौश साथ और सोला हाथ चौड़ा बत्य हाथ लंबा सोला हाथ उसका आधे का भी आधा हो गया है नापने के बाद लंबाई को दो भागों में बाढ़ा जाए आधी आगे का बत्य साथ लंबा जो आधा भाग है दर्श्रकों के बैठने के लिए होता है उसे प्रेक्षग रहते ह जाता है और पीछे के 16 हाथ लंबे भाग को दो भागों में बांट करके रंग शीश्व रंग प्रिट रंगता है तो यह हो गए हमारे विप्रेश्ट आकार के नाट्टे मंच इसके बाद है ने पती देखिए यह मैंने इसके लिए आपके लिए तोड़ा चोटा कर दिए जो आधा लिया था उसको फिर से दो इससों में बांटा गया रंग पीठ रंग शीश्व और उसके पीछे हो गया नेपत्य इस तरीके से बना करता था नाट्यम मंदब चतुरश्व जिसकी चारों बुजाएं समान होती है ऐसा मंदब यह जेश्ट आकार में 108 हाथ लंबा ह होता है तोटल 108 हाथ इसकी टोटल लंबाई होती है इतनी ही चोड़ाई होती है प्रेक्षा ग्रह होता है आधा और आधे में रंग्वीट रंग्शीश और नेपत्या बनता है यह इस तरीके का होता है इसमें भी तीन साइज होते हैं मध्यम और अबर्ग होते हैं वो उसके टेसरा होता है तृकों नाकार के जिसमें नेपत्य रंग्शिस रंग पीठ आधे इससे में बन जाते हैं मे बागी का प्रेक्षा अग्रह बनता है ता सुआथ एक सुआथ होती है तो रंग मंज के 18 भेद हैं टोटल हुट अचारियों के अनुचार हस्त परिमान और दंद परिमान को अलग अलग पहा गया है यान कि हाथ एक हाथ अलग है उनके हिसाफ के उनकत और एक दंद अलग यूनिट है उनके साफ जैसे हम मीठर और किलो म हास्ट परिमान के हो गए तीन हास्ट परिमान के जेस्ट विक्रेष्ट मध्या विक्रेष्ट और अव्या विक्रेष्ट तीस दूसे हो गए विक्रेष्ट आयकार आयतकार जंड परिमान के हो गए जेस्ट विक्रेष्ट मध्या विक्रेष्ट और अबर विक्रेष्ट इसी त ठ्रयाशु में हासर्श परिमाण में हो गाए जेश ट्रयाशु , मध्यत्रयाश और अवर्थ rangesु , इस दल्यके चे धन्ड परिमाण में हो MGD, मध्यत्रयाश और अवर्थ enerिकलक्य हो ना, ट्रयाश्ट है जेश ? ओमारे जतुझ तुटल रंगमंच के तंपेयप्स कमाने अबिनाय की पद्यतियों का आज की प्रयोग देखने को मिलता है, खासत तर पर आंगे का अभ inaccurate जो नोटे पद्यत्मियां बताई थी, उनका आज भी वर्णन मिलता है, साथ में इन दर्षिषे टीन लोगों की प्रस्तुतियों प्रमोख मानी गई हैं, पहला है विजय महता की अभिज्ञान चाकुंत्लम और मच्छकटिकम दूसरे अगोवर्दन पांचाल की दूतवाक्य और तीसी कमलेल दर्ट प्रिपतिपार्थी की विक्रमोर वर्षियम चतुर्थंग ये इसमें विशेश माने जाते हैं तो ये था आपका पार्थ नाट्य ये वारत